हेलो बच्चों, welcome in Charak Medical and NCERT classes. This is your chemistry teacher Shubham Kaushik. Today we will discuss question number 11 from the chapter chemical bonding. 10 हमने कंप्लीट कर लिए थे। Explain the important aspects of resonance with reference to carbonate C O three minus minus ion. तो भैया C O three minus minus ion के बारे में जानकारी दो, रेजोनेंस का क्या चक्कर है वो बताना है। तो देखो, जब हमने सी ओ थ्री ए ये ओ ऐसे मान लो, बस अभी सिंगल बॉन्ड बना दिया, C O three minus minus, दो पे माइनस आ गया और एक पे माइनस नहीं है, देखा तो हमने ये देखा कि ये जो बॉन्ड है ये बॉन्ड लेंथ है ए बी और ये बॉन्ड लेंथ है सी। तो ये तो ऐसे आ रही थी A equal to B equal to C, तो हमें समझ में आया कि बॉन्ड लेंथ तो इसका मतलब सेम आ रही है। अब यहाँ पे किसी पर तो ऑक्सीजन है, एक पे डबल बॉन्ड भी है, हम इसी तरह तो स्ट्रक्चर बना रहे हैं, एक सिंगल बॉन्ड है, जबकि डबल बॉन्ड की जो डिस्टेंस होगी वो तो कम होती है ना, बॉन्ड लेंथ कम होती और सिंगल बॉन्ड की ज़्यादा होती, लेकिन ये तो इक्वल आ रही थी। तो इसका मतलब ये जो बॉन्ड है, इलेक्ट्रॉन है, ये कूद रहे हैं यहाँ पर, और ये इधर कभी इधर माइनस इस पे जा रहा है, कभी इस पे जा रहा है, और ये डबल बॉन्ड बराबर बराबर बटा हुआ है। चलो तो अब पढ़ते हैं ज़रा आंसर। तो देखो, according to the experimental finding all carbon to oxygen bonds in C O three minus minus are equivalent, मैंने बताई। Hence it is inadequate to represent. तो अब जब फिर क्या करें, C O three minus minus को तो, तो फिर सही से दिखा नहीं सकते आप भाई, ये सिंगल लुईस स्ट्रक्चर, एक लुईस स्ट्रक्चर से तो नहीं दिखा सकते। जैसे आप ये सोचें, ये देखो ये स्ट्रक्चर बनी हुई सी, और ये देखो ये सी, ये डबल बॉन्ड ओ, ये सिंगल बॉन्ड ओ, ये सिंगल बॉन्ड ओ, तो ये माइनस माइनस। तो अब यहाँ पर ये तो छोटी होनी चाहिए ए और ये बी और ये बी बराबर होनी चाहिए, मगर हमने तो ये देखा A is equal to B बैठ रही थी, मतलब ये इक्वल हो रही थी, तो क्या कैसे दिखाएं। तो अब देखो हमने ऐसे दिखा दी, देखो ये ओ माइनस यहाँ पर आ गया, ए ये सही से देख सकते हो आप, ओ माइनस ये है। अब ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पर कूद गया तो हमने यहाँ पे बॉन्ड लाइन दिखा दी। अब ये वाले जो हैं, ये वाला जो बॉन्ड है ये यहाँ पर चला गया, ये यहाँ पर आ गया। अब ये वाला, अब ये वाला जो बॉन्ड है ये यहीं पे है, मतलब इलेक्ट्रॉन, सॉरी बॉन्ड कह रहा हूँ। अब देखो ये वाला जो इलेक्ट्रॉन था अब ये यहाँ पर कूद गया, ये यहाँ पर आ गया डबल बॉन्ड, समझ में आया। तो ये इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट चलता रहता है, ये रेजोनेंस में हमने पढ़ा ही था। अगर रेजोनेंस नहीं पढ़ा तो आप समझ लो कि मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन, ये देखो डीलोकलाइजेशन हो रहा है ना इलेक्ट्रॉन का, इधर उधर घूम रहा है। तो अब जब घूम रहा था इसी वजह से जो बॉन्ड लेंथ थी वो इक्वल आई थी। अब आप थोड़ा सा एक चीज़ गौर करो तो जो ये ऑक्सीजन है ना, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, देखो जरा, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर होता है 8। पहले शेल में होते हैं 2 इलेक्ट्रॉन, सेकंड शेल में होते हैं 6 इलेक्ट्रॉन। तो जरा देख लो कितने इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन के, 1 2 तीन, चार और एक इससे बॉन्ड बना रहा है पाँच और एक छः और एक सात। ये सात क्यों बना रखे हैं? देखो ये इलेक्ट्रॉन किसी का उधार लिया हुआ है। इस ऑक्सीजन की बात करें, एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन, पाँच इलेक्ट्रॉन, छः इलेक्ट्रॉन, सात इलेक्ट्रॉन, तो ये किसी से उधार आया हुआ है, ठीक है। अब जहां ये डबल बॉन्ड है, ये देख लो जरा, एक ऑक्सीजन का एक, दो, यहाँ पे कोई चार्ज नहीं है तो कहीं उधार नहीं, एक दो तीन चार और ये पाँच है, यानी कि यहाँ कोई चार्ज नहीं। तो समझ में आया? जब स्ट्रक्चर बनाओगे ध्यान रखना, माइनस जब आएगा ना तो एक इलेक्ट्रॉन आपको फालतू दिखाना है, मतलब फालतू क्या है, वो फालतू किसी और का आया हुआ है। समझ में आया? चलिए बच्चों।